सो हेलो फ्रेंड्स, कुछ स्टैट्स तैयार किए हैं यहाँ पे जो कि प्लेइंग इलेवन दर्शाते हैं, मतलब क्या क्या प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन होगी जो S R H versus R C B match होने वाला है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है गाइज़। और प्लेइंग इलेवन की बात करें तो आपको एस आर एच की तरफ से सबसे पहले डेविड वार्नर खेलने नज़र आएंगे, ठीक है। जॉनी बेयरस्टो काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, तो जॉनी बेयरस्टो और जो एविड विलियम, माफ़ कीजिएगा, डेविड वार्नर है वो जो है बैटिंग ओपनर आएंगे, ठीक है। उसके बाद केन विलियमसन, ये आपकी मस्ट पिक हो सकते हैं गाइस, काफ़ी अच्छा प्रदर्शन है, कैप्टन के पूरे पूरे हकदार हैं, ठीक है। उसके बाद विजय शंकर, ये भी काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं, बॉलिंग भी करेंगे और बैटिंग भी आपके लिए करके देंगे, ठीक है। उसके बाद रिद्धिमान शाह की बात करें तो रिद्धिमान शाह कुछ हद मतलब काफ़ी दिनों से हमने इनके मैचेस नहीं देखे हैं, बट जब भी खेलते हैं तो लंबा खेलते हैं। एक जो शतक मारा था इन्होंने फाइनल में, वो तो हमें याद ही है, ठीक है, रिद्धिमान शाह का। और मनीष पांडे काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं और संदीप शर्मा जो है काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हैं, बहुत शानदार बॉलिंग करते हैं, ओपनिंग में करते हैं और डेथ बॉलिंग भी ये कर लेते हैं, ठीक है। और भुवी, उसके बाद भुवी को तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है आपको, ठीक है। और राशिद खान, राशिद खान दुबई में काफ़ी इफेक्टिव है गाइज, सबसे ज़्यादा विकेट राशिद खान लेंगे मेरे हिसाब से। उसके बाद खलीद अहमद और नजाब नदीम, ये जो है पांच बॉलरों के साथ उतरेगी टीम एस आर एच मेरे हिसाब से। तो गाइज़ ये प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन होगी, ठीक है। इसमें कुछ चेंजेस हो सकते हैं जो कि एस आर एच जो है जब टॉस होगा उसके बाद ही पता चलेगा। तो गाइज़ ये जो है टीम है, ठीक है, S R H playing eleven मेरे हिसाब से, ठीक है। बात करें आर सी बी की, तो आर सी बी के ओपनिंग जो है मेरे हिसाब से विराट कोहली और एरोन फिंच या फिर पार्थिव पटेल और एरोन फिंच करने वाले हैं, ठीक है। तो इन तीनों में से कोई ओपनिंग करेगा, विराट कोहली, एरोन फिंच या पार्थिव पटेल। मेरे हिसाब से पार्थिव पटेल और एरोन फिंच जाएंगे I think. One down Virat Kohli आएंगे और टू डाउन जो है ए बी डिविलियर्स आएंगे, ठीक है। उसके बाद जीमन सिंह आएंगे, काफ़ी अच्छी बैटिंग करते हैं। उसके बाद वॉशिंगटन सुंदर आएंगे, ठीक है। और उसके बाद जैम्पा या क्रिस मॉरिस में से एक खेलेगा, क्योंकि दो फॉरेनर हो गए हैं और यहाँ पे तीसरा फॉरेनर यहाँ पे खेलेगा, क्योंकि चौथा जो है डेल स्टेन है, ठीक है। तो चार ही खेलेंगे, तो जैम्पा या क्रिस मॉरिस खेलेंगे, नवदीप सैनी खेलेंगे यहाँ पे और काफ़ी अच्छे बॉलर हैं, देख सकते हैं आप, इनकी परफॉर्मेंस काफ़ी इम्प्रेसिव है। और उमेश यादव तो क्या कहने, काफ़ी इफेक्टिव होंगे ये, काफ़ी विकेट्स चटकाएंगे देखना। और डेल स्टेन ओपनिंग करेंगे बॉलिंग की या फिर उमेश यादव करेंगे, इन दोनों में से कोई ओपनिंग करेगा बॉलिंग की। तो डेल स्टेन मेरे हिसाब से ओपनिंग करेंगे, ठीक है, क्योंकि इंटरनेशनल वो है और अच्छी मतलब स्टार्टिंग में अच्छी इन्हें अच्छी लेंथ से स्विंग मिलती है इन्हें, ठीक है। तो ये जो है बॉलिंग करेंगे ओपनिंग, ठीक है। शुभम दुबे ये मेन नाम है गाइज, वाइस कैप्टन कैप्टन में इसे नाम को देख लीजिए, ठीक है, क्योंकि मुझे लगता है कि ये सब जो है फीके पड़ने वाले हैं SRH की बॉलिंग के सामने, ठीक है। तो ये प्लेयर शुभम दुबे और जीमन सिंह जो है आपके इफ़ेक्टिव बैट्समैन हो सकते हैं, काफ़ी रन मारेंगे आपके लिए मेरे हिसाब से, ठीक है। और शुभम दुबे जो है बॉलिंग भी कराएंगे, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस हो सकते हैं ये जीएल में, ठीक है, एज I said. तो लास्ट मैच की बात करें, जो लास्ट मैच इनके बीच में हुआ था तो SRH ने जो है 175 रन बनाए थे और 7 विकेट जो है खो दिए थे। और बेंगलोर की बात करें तो 178 रन जो है इन्होंने मतलब चेस कर लिया था इजीली, ठीक है, 6 विकेट खोकर। तो यहाँ पे केन विलियमसन, यहाँ पे देख सकते हैं मेन प्लेयर है केन विलियमसन, 70 रन मारे थे इन्होंने और गप्टिल थे उस टाइम पे, 30 रन मारे थे उन्होंने। और यहाँ पे से बात करें बेंगलोर की, तो बेंगलोर के हेटमायर जो है उस टाइम थे 75 रन मारे थे। और जी सिंह, जैसे कि मैं बता रहा हूँ, जी सिंह भी 65 रन मारे थे, ठीक है। विकेट की बात करें तो खालिद अहमद और भुवनेश्वर कुमार ले गए थे, यहाँ पे वॉशिंगटन सुंदर और सैनी ले गए थे, ठीक है। Navdeep Saini as I said कि ये अच्छे बॉलर हैं, ठीक है। और वॉशिंगटन सुंदर का तो पता है कि वो काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हैं और बैटिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त करते हैं, ठीक है गाइस। <clears throat> तो ये प्लेइंग 11 है मेरे हिसाब से, जो है ये प्लेइंग 11 खेलेगी। इस हिसाब से अभी आप जीएल टीम्स बना लीजिए और उसके बाद जो है आप विन कर सकते हैं। और अगर आपको जीएल टीम्स चाहिए या फिर एसएल टीम्स, तो हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम के साथ जुड़ सकते हैं। वहाँ पे हम एसएल टीम्स और जीएल टीम्स प्रोवाइड करते हैं, जीएल और एसएल टीम दोनों प्रोवाइड करते हैं हम। और जो ऑफ़र चल रहा है हमारा वो आपकी स्क्रीन में ऑफ़र हमने एक रिलीज़ किया है आप लोगों के लिए, मात्र दो सौ रुपये में जो है पूरे ipl में आप हमारे से टीम ले सकते हैं। 2 मैचेस हो चुके हैं और दोनों क्लीन स्वीप गए हैं। जो आप हमारे साथ मेंबर हैं उनसे पूछ सकते हैं, ठीक है गाइज। और टेलीग्राम में भी चेक कर सकते हैं कि मतलब टेलीग्राम में मैं डेमो टीम्स देता हूँ और उसके बाद रिजल्ट भी शेयर करता हूँ। तो पहले टेलीग्राम से जुड़ जाइए 1-2 मैच, उसके बाद अगर अच्छा लगे तो हमारी प्राइम खरीद लीजिएगा। कल जो है जीएल मिस हुई है गाइज, 20 रैंक था, जीएल मिस हुई है, 20 रैंक था और उसके बाद 93 था रैंक, तो जीएल मिस हो गई कल। तो आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगी, इन्फॉर्मेटिव होगी। SRH की बैटिंग लाइनअप और rcb की, तो rcb की मेन है बैटिंग ऑर्डर, ठीक है। 3-4 जो बैट्समैन है वो मेन है और यहाँ पे है मेन बॉलिंग भी है और बैटिंग भी है। तो काफ़ी शानदार टीम है मेरे हिसाब से जो है SRH जो है इस मैच को जीतने वाली है। SRH easy win होगा SRH के लिए, ठीक है। तो गाइस देखते हैं मेरी प्रिडिक्शन कैसी जाती है। प्रिडिक्शन जो है मैं कर रहा हूँ कि SRH जो है मैच जीतेगी। तो गाइस आई होप ये वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।